नमस्कार मित्रों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Rk Trend India में। और दोस्तों आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे से होंगे। मित्रों, मैं आज की इस वीडियो में insan ki parchhai se vashikaran कैसे किया जाता है इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देने जा रहा हूं। और ये इतना तत्काल प्रभावशाली वशीकरण है कि आप किसी भी इंसान की परछाई पर सिर्फ 5 मिनट की मेरी ये बताई हुई क्रिया को कर दो तो मित्रों आप जिसे चाहे, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो चाहे आपका शत्रु हो, वो 5 मिनट के अंदर ही उसका प्रभाव स्टार्ट हो जाता है और वो व्यक्ति आपके प्रभाव में आ जाता है। अगर आप किसी से प्रेम मोहब्बत करते हैं और वो व्यक्ति आपको बार बार धोखा देता है तो मित्रों इस समय पर यह क्रिया बहुत ही फास्ट तरीके से काम करेगी। उस व्यक्ति को आप अपने प्रभाव में भी ला सकते हैं और आप चाहें तो इस क्रिया के माध्यम से उसको सबक भी सिखा सकते हैं। तो मित्रों इस क्रिया को जानने के लिए इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा दें जिससे कि हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। मित्रों, ये आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि insan ki parchhai से भी वशीकरण हो जाता है, लेकिन दोस्तों ये 100% सत्य है। insan ki parchhai से, इंसान के फोटो से वशीकरण हो जाता है। और आज मैं आपको जो प्रभावशाली वशीकरण बताने जा रहा हूं इसमें यंत्र, मंत्र और तंत्र तीनों ही क्रियाएं शामिल हैं। मित्रों ये बहुत ही तत्काल प्रभावशाली वशीकरण है। अगर आप किसी भी व्यक्ति को अपने वशीभूत करना चाहते हैं या किसी भी शत्रु को अपना मित्र बनाना चाहते हैं या किसी व्यक्ति से अपना मनचाहा काम निकालना चाहते हैं या आप किसी भी व्यक्ति को चाहते हैं, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो, लेकिन वो आपके साथ में बार बार धोखा कर जाता है, आपको रोला जाता है, तो मित्रों इस क्रिया को करके आप उस व्यक्ति का अच्छा भी कर सकते हो और बुरा भी कर सकते हो। यानी आप उसे अपने प्रभाव में भी ला सकते हो और आप चाहें तो उसको सबक भी सिखा सकते हो। ये इतनी इंपॉर्टेंट क्रिया है। तो मित्रों आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा इस वीडियो में और मैं आपको उस प्रयोग पर लेके चलता हूं, यह प्रयोग आपको कैसे करना है, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। मित्रों, insan ki parchhai पर वशीकरण करने के लिए आपको क्या करना है इसे आप ध्यान से समझ लो। आप जिस किसी भी स्त्री या पुरुष को चाहते हो या आप किसी शत्रु को मित्र बनाना चाहते हो या वो व्यक्ति आपको जो बार बार धोखा दे जाता है, उस व्यक्ति को आप ये देखते रहें कि वो आपके सामने से या कहीं आसपास में निकल के जाए।
जब वो व्यक्ति वहां से निकल के जाए तो उसकी परछाई वाली जगह को आप पहचान लें। देखिए, अगर कोई व्यक्ति निकल के जा रहा है और आप उसकी परछाई पर उसके सामने ही करेंगे तो वो ऐसे क्रिया को नहीं करने देगा, वो आपसे झगड़ बैठेगा। इसलिए आप वो व्यक्ति निकल के जाए तो उसकी परछाई वाली जगह को पहचान लेना। इस क्रिया को करने के लिए पहले से प्लानिंग करना। जब वो निकल जाए तो उसकी परछाई वाली जगह पर आप एक पान का पत्ता रखकर उसके ऊपर एक कपूर की टिक्की रखें, एक लौंग का जोड़ा रखें और उसमें आग लगा दें। और आपको इस वीडियो में एक सर्वजन वशीकरण यंत्र मिल जाएगा, उसी यंत्र को आप प्रिंट निकलवा लें और कपूर में आग लगाने के बाद इस यंत्र को पकड़ करके इस प्रकार से उसी पान के पत्ते पर कपूर पर जला दें। और आपको मात्र 7 बार एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम नमो अमकस्य मम वश कुरु कुरु स्वाहा। आप अमकस्य की जगह पर उस व्यक्ति का नाम लें जिसे आप अपने प्रभाव में लाना चाहते हैं, यानी जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। मित्रों, मात्र 7 बार इस मंत्र के बोलने से और इस क्रिया को करने से वो व्यक्ति हमेशा हमेशा के लिए आपके प्रभाव में आने लगेगा। यह 5 मिनट की क्रिया बहुत ही अभीष्ट फलदायक है। मित्रों, अगर आप उस व्यक्ति को सबक सिखाना चाहें तो सबक भी सिखा सकते हैं इसी क्रिया से, लेकिन उसके लिए अलग विधान है। उसके लिए आपको क्या करना है, जो व्यक्ति आपको बार बार धोखा दे रहा है, आपकी बात को नहीं समझ रहा है, आपके प्यार को वो ठुकरा रहा है, यानी आपके पास आता है तो केवल मतलब के लिए आता है, अगर आप उसको सबक सिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको कहीं से जूता वाली कील तलाश करना है और उसको सरसों के तेल में भिगाकर आप जिस व्यक्ति को सबक सिखाना चाहते हैं उसकी परछाई पर उस कील को गाड़ दें और गाड़ते हुए आपको 7 बार किसी भी शत्रुनाशक मंत्र का जाप कर देना। मित्रों, इसे करते ही समझ लो उस व्यक्ति की आफत आ गई। 5 मिनट के अंदर ही यह क्रिया अपना प्रभाव दिखाने लगती है और वो व्यक्ति आपके लिए पल पल तरसने लगता है। ये बहुत ही फलदायक क्रिया है और तत्काल प्रभावशाली है। मित्रों, आप इस क्रिया के जरिए से किसी भी स्त्री या पुरुष को अपने वशीभूत भी कर सकते हैं और आप उसे चाहें तो मन चाहा सबक भी सिखा सकते हैं। तो आप इस क्रिया को करें और इसका पूरा पूरा लाभ लें। तो आशा करता हूं आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।